हमने फिजियोलॉजी फर्स्ट, हमने फिजियोलॉजी फर्स्ट का आयुर्वेद पार्ट, ठीक है, पहले आयुर्वेद पार्ट कर लिया पूरा कंप्लीट, आयुर्वेद कंप्लीट कर लिया। अब हम स्टार्ट करेंगे मॉडर्न पार्ट, इसका पहला चैप्टर रहेगा होमियोस्टेसिस, ठीक है। फिर रहेगा कोशिका, कोशिका के जितने भी ये हैं इनमें से क्या इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से आपको क्वेश्चन आएंगे, किस तरीके से क्या आएगा, वो सारी हम बातें करेंगे, ठीक है। तो चैप्टर वाइज आएंगे, जैसे कि पहला चैप्टर होमियोस्टेसिस आएगा, फिर दूसरा कोशिका आएगा, वो इसी के नाम से मैं आपको वीडियो डालूंगा तो आपको समझने में आएगा, मतलब ये इंडेक्स है। फिर है तीसरा चैप्टर रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, ठीक है, ये क्या होता है, इसके बारे में क्या होता है, क्यों पढ़ाया जाता है, ये सारी बातें हम करेंगे, किस तरीके से जी में क्या नोट्स है, क्या इंपॉर्टेंट है इसमें से, वो सारी बातें करेंगे। फोर्थ चैप्टर रहेगा श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र देखो काफ़ी लेंदी चैप्टर है, लेकिन इसमें से कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर आएगा तंत्रिका तंत्र, ओके। फिर आएगा ज्ञानेंद्रिय। ये चैप्टर नंबर के आगे जो ये लिखे होते हैं ना, ये आपको याद रखने होते हैं, क्योंकि इसी के नाम से मैं वीडियो डालूंगा। फिर आएगा हायर इंटर, देखो ये देखो सिस्टम अपन चल रहा है सिलेबस में, inter function and nervous system. फिर आएगा निंद्रा, फिर आएगा इलेक्ट्रोसेफेलोग्राम, फिर वाक प्रवृत्ति, शरीर तापमान और पाचन संस्थान के बाद में अम्ल क्षार संतुलन, फिर आहार एवं पोषण और विटामिन्स। इस तरीके से पंद्रह चैप्टर हैं, पंद्रह की जितनी पीडीएफ मेरे पास हैं वो सारी मैं आपको बताऊंगा और इस तरीके से मॉडर्न पार्ट कंप्लीट करेंगे हम। डेली का एक एक वीडियो आपको मिलता रहेगा। ये इंडेक्स था आपको कि क्या क्या किस तरीके से सिलेबस का कोई पॉइंट छूट ना जाए, इसलिए मैंने आपको इंडेक्स बताया। Thank you. आने वाले वीडियो अब जल्दी आएंगे, ये आज इंडेक्शन बना दिया तो कल मैं मॉडर्न स्टार्ट कर दूंगा। धन्यवाद।